Project क्या होता है, हम इसको कैसे इवेलुएट करते हैं। Project evaluation is like looking at how well a project is doing. Project evaluation से मुराद है कि हमारा प्रोजेक्ट कैसा जा रहा है and if it's achieving what it's set out to do, क्या इसको वो मकसद मिल रहे हैं, क्या वो ये चीज़ें अचीव कर रहा है जो हमने इसके लिए सेट कर रखी थी। It's a way to see if the project is successful. ये वो तरीका है जिसके ज़रिए हम देखते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट अपने सक्सेस की तरफ कैसे स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहा है। And if it's helping the people it was meant to be, और जैसे हमने सोचा था कि ये लोगों की मदद करेगा तो क्या ये लोगों की मदद कर रहा है, ये लोगों के लिए हेल्पफुल हो रहा है। जब हम Project Evaluation को स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते हैं तो हमें इसकी डेफिनेशन की बहुत अच्छी से समझ आ जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे Project Evaluation के एग्जाम्पल की तरफ। Imagine you are studying for a test. आप एक टेस्ट की स्टडी कर रहे हैं, यानी आप अपने टेस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसके लिए आपको कुछ नोट्स दरकार हैं, मटेरियल दरकार है। तो वो आपकी मर्ज़ी है कि आप कौन से सोर्सेज को यूज़ करते हो, आया कि वो कोई बुक है, वो कोई यूट्यूब का कंटेंट है या वो गूगल का कोई आर्टिकल है जिससे आप अपना मटेरियल ले रहे हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। अब आपका प्रोजेक्ट क्या है, टेस्ट की तैयारी करना। तो इसके अंदर Evaluation क्या होगी? Project evaluation is like reviewing your study notes. इसके अंदर हम आपके प्रोजेक्ट को ऐसे इवेलुएट करेंगे कि हम आपके नोट्स की चेकिंग करेंगे to see if you understand the material, ये देखने के लिए कि आपको उस चीज़ की समझ आ रही है जिसको आपने एज अ प्रोजेक्ट लिया हुआ है, यानी उसके लिए जो आपने सोर्सेज इस्तेमाल किए हैं वो रिलायबल हैं या नहीं हैं, आपका जो मटेरियल है वो वैलिड है या नहीं है, आप उसको अपने टेस्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं हैं, ये सब हमने चेक करना होता है। And if you are prepared for the exam, और ये भी देखना होता है कि आपकी एग्ज़ाम की तैयारी कैसी जा रही है, आप अपने एग्ज़ाम के लिए रेडी हैं या नहीं हैं। तो आपका प्रोजेक्ट है टेस्ट की तैयारी करना। नंबर टू पे हमारे पास है imagine you are baking a cake. Project number two है केक बनाना। अब आप केक की तैयारी कर रहे हैं, इसके अंदर आपका जो Project Evaluation है वो ये होगा कि आप टेस्ट करेंगे आपका जो केक है वो मॉइस्ट है, वो टेस्टी है, उसका जो शेप है वो कैसा है, ठीक है, वो अच्छा है या फिर जो है ना वो रफ रफ सा दिख रहा है। Just like you hoped it would be, जैसा आपने सोचा था क्या वो वैसा है या नहीं है, ये सब आपने देखना होता है। तो आपके पास दो प्रोजेक्ट हो गए, एक हो गया स्टडिंग फॉर अ टेस्ट, दूसरा हो गया बेकिंग अ केक। इसको हम throughout the video discuss करने वाले हैं, तो आपने वीडियो को गौर से सुनना है। Pre project evaluation. Pre project evaluation क्या होता है कि आपने अपने प्रोजेक्ट को पहले से ही इवेलुएट करना है। बिफोर स्टार्टिंग अ प्रोजेक्ट, किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले it's important to think about what needs to be done and if it's possible to do it. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप सोचें कि आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत है, क्या क्या चीज़ आपने कर लेना है और क्या चीज़ें जो है ना मुमकिन हो सकती हैं कि वो आप बाद में करें, क्योंकि आपने अपने रिसोर्सेज़ का, आपने अपने बजट का पहले से अंदाज़ा लगाना है कि इस प्रोजेक्ट के ऊपर इतना जो है ना वो ख़र्चा आएगा, तो आपने पहले से ही वो सब तैयार करके रखना है ताकि उस प्रोजेक्ट को करते हुए आपको कोई तंगी पेश ना आए। This involve figuring out if the project is a good idea. इसके अंदर हम देखते हैं कि जो हमारा प्रोजेक्ट है वो एक अच्छा आइडिया हमारे लिए है या नहीं है, क्योंकि हमने अपने बजट को देखना होता है, हमने अपने रिसोर्सेज को देखना होता है जो हम उस प्रोजेक्ट के अंदर इस्तेमाल करेंगे। तो ऐसा तो नहीं है कि कहीं ये हमारे लिए प्रॉब्लम बन जाए, बजाय इसके कि ये हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करे, तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा हमारे लिए और दूसरों के लिए भी। Before studying for the test, test को पढ़ने से पहले यू रिव्यू द सिलेबस, आप अपने कंटेंट को देखते हैं, अपने करिकुलम को देखते हैं। Gather study material like text book, फिर आप उस टेस्ट के लिए मटेरियल जमा करते हैं। वो जो मटेरियल है वो आप किसी किताब से लेते हैं, किसी नोट से लेते हैं, या फिर किसी यूट्यूब के कंटेंट से लेते हैं, गूगल स्कॉलर से लेते हैं, किसी भी आर्टिकल से, किसी भी मैगज़ीन से, जहाँ पर आपको आपका स्टडी मटेरियल मिलता है, आप उसको एज अ सोर्स लेकर अपने नोट्स बना सकते हैं। And plan out your study schedule, और अपने स्टडी शेड्यूल को प्लान कर लेते हैं कि आपने ये ये पढ़ना है, यहाँ यहाँ तक पढ़ना है, ठीक है। तो आपका सिलेबस एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के हवाले से हो गया कि इसका आपने टेस्ट देना है, इसके आपने नोट्स बनाने हैं, तो अभी आपने सोचना है कि ये नोट्स आपको कहाँ से मिलेंगे। Before baking the cake you check if you have all the ingredients. Cake को बनाने से पहले आपने चेक करना है कि आपके पास सारे इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं या नहीं हैं। आपके इंग्रेडिएंट्स केक के लिए क्या हो सकते हैं, जैसे कि फ्लोर, एग्स और शुगर वगैरह, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने अपने सारे इंग्रेडिएंट्स को एक जगह जमा कर लेना है, क्योंकि आप केक बेक करने जा रहे हैं तो आपकी एक छोटी सी गलती आपके प्रोजेक्ट को ख़राब कर सकती है। You also make sure you have the right recipe and baking tools. तो आप ये मेक श्योर करते हैं कि आपके पास बिल्कुल सही रेसिपी आई है, आपने इसी रेसिपी को फॉलो करना है, ठीक है। और जो आपके पास बेकिंग टूल्स हैं वो भी बिल्कुल सही हैं, ताकि जब आप अपने प्रोजेक्ट को स्टार्ट करो तो आप अपने उन गोल्स को अचीव कर लो जिनका आपने सोचा हुआ है। Ongoing evaluation. Ongoing evaluation से मुराद है कि जैसे जैसे आपका प्रोजेक्ट आगे बढ़ रहा है आपने उसी वक्त उसी की Evaluation करते जाना है। आपने अपने प्रोजेक्ट के ऊपर नज़र रखनी है कि आपकी चीज़ें कैसी जा रही हैं। While the project is happening, जब आपका प्रोजेक्ट हो रहा है, it's important to keep checking on how things are going. आपने इस पर नज़र रखनी है कि आपकी चीज़ें कैसी जा रही हैं। This mean regularly looking at what is happening. आपने डेली डेली उसका जो है ना नोट्स बनाते जाने हैं कि ये ये चीज़ आपका कवर हो गया है, ये चीज़ रहता है, इस चीज़ पर इतना खर्चा आ रहा है, इतना बजट लग रहा है, ये जो आपके रिसोर्सेज हैं ये इस्तेमाल हो गए हैं, ये रिसोर्सेज रहते हैं। If there are any problems, ताकि आपको पता चल सके कि अगर आपका कोई मसला पेश आ रहा है तो उसको आप कैसे हल कर सकते हैं। And if things are going according to the plan, और अगर आपकी चीज़ें प्लान के हिसाब से जा रही हैं तो आपको फर्दर अपने प्लान को आगे कंटिन्यू कैसे रखना है। It helps to make sure the project stays on track and can be adjusted if needed. ये आपकी मदद करता है कि जो आपका प्रोजेक्ट है वो एक ही ट्रैक के ऊपर चले, जैसा आपने सोचा हुआ था सारी चीज़ें वैसे ही एक ऑर्डर के अंदर होती जाएं, या फिर अगर उसके अंदर कोई ख़राबी आ गई है, कोई एरर आ गया है, तो आप उसको सही टाइम पर एडजस्ट कर सकें ताकि आपको वो रिज़ल्ट्स मिल सकें जिनके लिए आपने उस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया था। वाइल स्टडिंग, टेस्ट की तैयारी करते हुए, टेस्ट के मटेरियल को पढ़ते हुए, you regularly quiz yourself on the material, आप अपने आप से कुछ सवाल पूछेंगे ताकि आप ये पता कर सकें कि आपकी तैयारी कैसी जा रही है। रिव्यू डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट, आप डिफ़िकल्ट जो आपके कॉन्सेप्ट हैं, कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट हैं, उनको बार बार रिवाइज़ करेंगे, उनको रिव्यू करेंगे, देखेंगे कि वो आपको आते हैं या नहीं आते, या अभी भी जो है ना उनके अंदर कुछ एरर रह गया है, यानी आपको अभी भी वो सही से कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुए हैं, तो आपने उसकी ऑन गोइंग Evaluation करनी है ताकि जब आपको टेस्ट के रिज़ल्ट मिलें, जब आपके सामने टेस्ट आए तो आप उसको अच्छे से हल कर सकें। And seek clarification from your teacher, फिर जो आपका स्टडी मटेरियल है उसको आपने अपने टीचर के पास लेकर जाना है और उनसे क्लैरिफाई कराना है कि आपने जो नोट्स बनाए हैं वो बिल्कुल सही हैं, या फिर अपने किसी क्लासमेट को दिखाना है जब ज़रूरत पड़े कि मेरे ये नोट्स सही हैं या नहीं, प्लीज़ चेक करके बताना, फिर वो आपको चेक करके बताते हैं। तो इस तरीके से जो आपका प्रोजेक्ट है उसकी ऑन गोइंग Evaluation होती है। प्रोजेक्ट नंबर टू हमारे पास था baking cake. While the cake is baking, जैसे जैसे आप केक बना रहे हैं, you keep an eye on it to make sure it's not burning, आपने उस पर नज़र रखनी है कि कहीं वो जल तो नहीं रहा। If it looks like it's getting too brown, अगर वो ऐसे दिख रहा है कि वो बहुत ज़्यादा ब्राउन हो गया है, you lower the oven temperature to keep it from burning, आप अपने ओवन के टेम्परेचर को कम कर देंगे ताकि वो जलने से बच सके। तो इस तरीके से आप अपने बेकिंग केक की ऑन गोइंग Evaluation कर रहे होते हैं ताकि आपको वैसे ही रिजल्ट मिले जैसा कि आप सोच रहे हैं। Post project evaluation, post project evaluation से मुराद है कि जब आपका प्रोजेक्ट डन हो जाता है उसके बाद उसको इवेलुएट करना, ये देखना कि कौन सी उसकी खूबियाँ हैं, कौन सी उसकी खामियाँ हैं। After the project is finished it's time to look back and see how things went. जब आपका प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया तो आपने देखना है कि आपकी चीज़ें कैसी गई थी। This involve looking at what was achieved, कि हमने क्या अचीव किया, हमारे पास क्या रिजल्ट आए। If the project helped solve the problem it was meant to, अगर प्रोजेक्ट ने आपकी मदद की है, आपका जो प्रॉब्लम था उसको सॉल्व किया है जो कि आप चाह रहे थे। And what could have been done better, तो आपने ये सोचना है कि आप और मज़ीद क्या अच्छा कर सकते थे जो कि उसके अंदर कमी रह गई थी। यानी अगर वाकई आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है तो क्या उसके अलावा कोई दूसरा तरीका भी था जिसके ज़रिए से आप अपने उस प्रॉब्लम को और अच्छे तरीके से हल कर सकते थे, यानी कोई और तरीका भी अपनाया जा सकता था। तो आपके पास ये सारी सोचें आती हैं। It helps to learn from the experience and improve future project. तो ये जो पोस्ट Project Evaluation है ये आपकी मदद करता है आपको एक ऐसा एक्सपीरियंस देने में जिसके ज़रिए से आप अपने फ्यूचर प्रोजेक्ट्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि तब आपके पास एक एक्सपीरियंस आ जाता है उस प्रोजेक्ट को करके कि इसके अंदर मेरी ये खामियां रह गई थी, तो नेक्स्ट जो मेरा प्रोजेक्ट होगा उसमें मैं इन खामियों को कवर करूँगा ताकि मेरा जो प्रोजेक्ट है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाए।
और ज़्यादा बेहतर हो जाए। इसी तरीके से आप लोगों को भी सजेस्ट कर सकते हैं कि जो मैंने तरीका फ़ॉलो किया था वो आप भी फॉलो करें ताकि आपका प्रोजेक्ट भी वैसे ही रिज़ल्ट दे जो कि मेरे प्रोजेक्ट के अंदर थोड़े कम रह गए थे, यानी आपके प्रोजेक्ट आपको बेहतर रिज़ल्ट दें। तो इस तरीके से जो आपका एक्सपीरियंस है वो लोगों के भी काम आता है। Improving the test, you review your answer. जब आपने अपने टेस्ट को देख लिया, आपने ये सोचना है कि आपने उस टेस्ट के अंदर कैसे इम्प्रूव करना है, क्योंकि आपको पता चल चुका है कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। अगर तो आपके मार्क्स बहुत अच्छे आए हैं तो आपको और ज़्यादा इम्प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, तो तब आप लोगों के साथ अपना जो मटेरियल है वो शेयर कर सकते हैं, जो अपना एक्सपीरियंस है वो शेयर कर सकते हैं, उनको टिप्स दे सकते हैं कि मैंने इन तरीक़ों को फॉलो किया था जिसकी वजह से मैंने टेस्ट में अच्छे मार्क्स लिए हैं। लेकिन अगर आप लोगों का जो टेस्ट है वो बहुत बुरा हुआ है और उसमें दोबारा इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, आपके मटेरियल के अंदर कुछ चीज़ें रह गई थी, तो आपने क्या करना है, आपने अपने आंसर्स को दोबारा से रिव्यू करना है और आपने अपनी परफॉर्मेंस को दोबारा से चेक करना है और ये देखना है कि कौन से वो एरियाज़ थे जिनके अंदर आप वीक रह गए और उनको दोबारा से इम्प्रूव करने की ज़रूरत है ताकि आपके जो फ्यूचर एग्ज़ाम्स हों उनके अंदर आपके अच्छे मार्क्स आ सकें। और लोगों को भी आप ये सजेस्ट कर सकते हैं कि मैंने इन तरीक़ों को फॉलो किया था तो मेरे बुरे मार्क्स आए हैं, तुम ये मत करना ताकि तुम्हारे लिए ऐसा जो है ना ना हो, ताकि तुम्हारे अच्छे मार्क्स आ जाएं। आपने एक मिसाल तो सुनी होगी कि एक आदमी ने तकरीबन 99 मरतबा एक्सपीरियंस किया कि वो बल्ब बना ले। उसका जो सौवां तजर्बा था उसमें जाकर वो कामयाब हुआ था। तब उसने कहा था कि मैं 99 तरीक़ों से आपको ये बताने की कोशिश कर रहा था कि इस तरीके से बल्ब नहीं बनता। After the cake is done, जैसे ही आपका केक बन जाता है, you taste it to see if it's delicious and if it's nice. जब आपका केक बन जाता है तो आपने देखना है कि आपका प्रोजेक्ट कैसे गया है, इसके अंदर आपने उन्हीं पर्पसेस को अचीव किया है या नहीं जिसके तहत आपने इस कोर्स को, इस जो प्रोजेक्ट है इसको बनाया था, इसको स्टार्ट किया था। You also think about how you can improve your baking skills for the next cake you make. और आपके पास एक एक्सपीरियंस आ जाता है कि आपने जो केक बनाया है अगर वो बहुत अच्छा बना है तो आप दूसरों को उसकी रेसिपी दे सकते हैं, अगर उसके अंदर कोई एरर आया है तो आप और क्या उसके अंदर इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं अपने फ्यूचर केक के लिए। Four phases of project evaluation. आपके पास Project Evaluation के चार जो है ना फेसेस आते हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे पास आता है planning, number second implementation, number three completion, number four reporting. ठीक है, प्लानिंग में आप क्या करते हो? प्लानिंग में आप प्लान बनाते हो अपने प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले, यानी अपने जो गोल्स हैं उनको सेट कर लेते हो, अपने ऑब्जेक्टिव्स को सेट कर लेते हो कि हमें ये ये चीज़ें जो है ना करनी है ताकि हमें इस मसले का हल मिल सके। This is like making a plan before starting the project. अपने प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले एक प्लान बना लेना है। It involves deciding what needs to be done. ये हमारे उस बात के गिर्द घूमता है कि हमें क्या करना चाहिए।
क्या जो है ना हमें इसके अंदर से मिल सकता है। सेटिंग गोल्स, आपने अपने गोल्स को सेट कर लेना है कि ये चीज़ें हमने इस प्रोजेक्ट में अचीव करनी है। And figuring out how to measure if the project is successful, और इस बात का भी अंदाज़ा लगाना है कि अगर हमारा प्रोजेक्ट सक्सेसफुल बनता है तब क्या होगा। ठीक है, तो before studying for the test, आपको टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले, टेस्ट को स्टडी करने से पहले ये डिसाइड करना होगा कि आपके कौन से चैप्टर्स हैं जिन पे आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, जो आपके बहुत ज़्यादा वीक हैं। यानी आपने ये अंदाज़ा लगा लिया कि इस चैप्टर के अंदर से शॉर्ट्स आएंगे, इस चैप्टर के अंदर से लॉन्ग आएंगे, इस चैप्टर के अंदर से एमसीक्यूज़ आएंगे। उसी के हिसाब से आपने अपने नोट्स प्रिपेयर करना है, उसी के हिसाब से आपने अपने आप को अपने एग्ज़ाम के लिए, अपने टेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है। तब आपको पता चलेगा कि आपको इस टेस्ट के एक टॉपिक के ऊपर कितना टाइम लगेगा इसको सॉल्व करते हुए, इसको रीड करते हुए, इसको याद करते हुए। How much time to spend on each topic and what study method to use. और आप ये भी सोचते हैं कि आपको कौन सा स्टडी मेथड इसके अंदर इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आप अपने उन गोल्स को अचीव कर लें जिनका आपने सोचा हुआ है। है कि आप चाहते हैं कि आप किसी यूट्यूबर की वीडियो को सुनें और उसी के हिसाब से जब आपने वो वीडियो सुन ली उसके बाद आपने उसको अपने जहन के अंदर नोट कर लिया और रजिस्टर के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट कर लिए ताकि वो बाद में आपके लिए हेल्पफुल हो सके। इस तरीके से भी आप पढ़ सकते हैं, आप कोई आर्टिकल पढ़ सकते हैं, उसको अपने माइंड के अंदर महफूज रख सकते हैं। तो आपने ये प्लान बनाना है कि आप किस तरीके से पढ़ना चाह रहे हैं, किस टॉपिक के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं और किसके ऊपर कितना टाइम लगाना चाह रहे हैं। Before baking the cake you decide if you want a chocolate cake और वनीला केक। आपको अपने केक को बेक करने से पहले ये सोचना पड़ता है, यानी आप ये डिसाइड करते हैं कि आप चॉकलेट केक बनाना चाहते हैं या वनीला केक बनाना चाहते हैं। And you make a list of ingredients to buy. तब आप एक लिस्ट बनाते हैं कि आपको कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए, क्योंकि अगर आप चॉकलेट केक बना रहे हैं तो आपको सामान भी चॉकलेट केक का चाहिए और अगर आप वनीला केक बना रहे हैं तो आपको सामान भी वनीला केक का चाहिए। प्लानिंग के बाद हमारे पास इम्प्लीमेंटेशन आता है। Once the plan is made, जैसे ही आपका प्लान बन जाता है, it's time to put it into action, उसके ऊपर काम करने का वक्त हुआ जाता है। This means doing the things that we were planned. इसका मतलब है कि हमने वो चीज़ें करनी हैं जिनका हमने प्लान बनाया था, like building something, providing services और रनिंग अ प्रोग्राम। वो कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आप कोई बिल्डिंग बनाना चाहते हैं, कोई अमेज़ोन, यूट्यूब, एफिलिएशन मार्केटिंग वगैरह के सर्विसेज देना चाहते हैं, या फिर आप कोई प्रोग्राम रन करना चाहते हैं जिसके अंदर कोई सिलाई कढ़ाई का कोर्स आ जाता है, कोई कंप्यूटर कोर्स आ जाता है, कोई डिजिटल मीडिया का कोर्स आ जाता है, कोई भी कोर्स। इस तरीके से आपका जो प्रोग्राम है उस पर आपने अमल करके दिखाना है। तो हम अपने दोनों एग्जाम्पल्स को फॉलो करते हुए इसको मज़ीद स्टडी करते हैं।
You follow your study plan. अब आपने अपने स्टडी प्लान को फॉलो करना है। रीड थ्रू योर नोट्स, अपने नोट्स को अच्छे से पढ़ना है। मेक फ्लैश कार्ड्स, फिर आपने फ्लैश कार्ड्स बताने हैं, यानी फिर आपको हिंट मिलेंगे जिसके ज़रिए से आप उस टॉपिक को सॉल्व करेंगे, उसको गेस करेंगे कि इसका आंसर ये था। And practice answering sample questions to prepare for the test. और जो आपके सैम्पल क्वेश्चंस हैं उनके आंसर की प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप अपने टेस्ट की अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें, ताकि आप टेस्ट में अच्छे से स्कोर ले सकें। क्योंकि अब आपका जो टाइम है वो प्लान के ऊपर अमल करने का है, इसी की वजह से आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। क्योंकि प्लान को बनाते हुए आपको इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी थी, वो तो सिर्फ आपको सोचना था, वो हो गया, लेकिन अब आपने अमल करके दिखाना है। तो ये जो अमल करने का प्रोसेस है ये थोड़ा लंबा होता है, थोड़ा मुश्किल होता है, इसके लिए हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम चाहिए होता है, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है। अब हम जो केक बना रहे थे हमने उसको क्या करना है, you follow the recipe instruction. हमने अपने इंस्ट्रक्शन को जो रेसिपी के हवाले से हैं उनको फॉलो करना है। मिक्स ऑल द इंग्रेडिएंट्स, हमारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं उन सबको हमने मिक्स कर देना है एक दूसरे के साथ, ठीक है। जब हम उनको ब्लेंड कर लेंगे तब हम क्या करेंगे, तब जो हमारा केक है हम उसको ओवन में डाल देंगे ताकि वो हमारा केक बेक होने के लिए तैयार हो जाए। तब हमने उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है क्योंकि उसके अंदर हमारी छोटी सी जो गलती होती है उसका हमें बहुत बड़ा जो है ना नुकसान हो सकता है। जैसे कि जो हमारा ओवन है उसकी जो हीट है वो हमने ज़्यादा कर दी है, कम कर दी है, यानी उसका जो टेम्परेचर है वो अगर हाई और जो है ना लो हो जाए तो इसका हमारे केक के ऊपर बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो इस तरीके से आप कोई भी प्रोजेक्ट ले सकते हैं। सबसे पहले आपने उसका प्लान बनाना है, फिर उस प्लान को फॉलो करते हुए अपने सोर्सेज का इस्तेमाल करना है और उस पर अमल करना है। फिर हमारे पास आता है completion. When all the work is done it's time to wrap things up. जब सारा काम तमाम हो जाता है तो हमने अपनी चीज़ों को समेटना है, यानी हमने उनको एक डॉक्यूमेंट की सूरत में तैयार करना है ताकि हम आगे अपनी रिपोर्ट पेश कर सकें। तो इस प्रोजेक्ट के अंदर आपने क्या देखा, this involve finishing any remaining task, के कोई टास्क जो है ना रह तो नहीं गया था, बाय चांस वो आपके नज़र से कहीं मिस तो नहीं हो गया था। Making sure everything is in order, आपकी जो सारी चीज़ें हैं वो एक ऑर्गेनाइज तरीके से आपके पास आई हैं। And documenting what was achieved, फिर आपने उनका एक डॉक्यूमेंट बना लेना है कि आपने क्या कुछ अचीव किया है ताकि ये जो आपका एक्सपीरियंस है ये दूसरों के काम आ सके या फ्यूचर प्रोजेक्ट में आपके अपने काम आ सके। After completing your study session you feel confident in your understanding of the material and ready to tackle the test. जब आपने अपने स्टडी सेशन को कंप्लीट कर लिया तो आपने महसूस किया कि आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ब्रेव हो गए हैं, क्योंकि आपको लगता है कि आपने अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, आपका जो मटेरियल था, आपके जो नोट्स थे, आपने उनको बहुत अच्छे से पढ़ा है, थोरोली पढ़ा है और अब आप अपने टेस्ट को देने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, ठीक है। After the cake is baked you take it out of the oven. जैसे ही आपका केक बन जाता है आपका ये प्रोजेक्ट भी कंप्लीट हो जाता है और आप इसको ओवन से बाहर निकाल लेते हो। लेट इट कूल, आप इसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए बाहर के टेम्परेचर में रखते हो या फ्रिज में रख देते हो। And then you can decorate it if you want, फिर आप इसको डेकोरेट करते हो अगर आपको जो है ना इसकी ज़रूरत पड़ती है। तब फिर जाकर जो है ना आप अपने रेसिपी को नोट कर लेते हो कि मैंने इन इन तरीक़ों को फॉलो करते हुए ये प्रोजेक्ट पूरा किया था। अब ये जो डॉक्यूमेंटिंग है, ये जो रिपोर्ट है, ये मैं दूसरों के सामने पेश करूँगी तो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा ये हेल्पफुल रहेगा। लास्ट में हमारे पास आता है रिपोर्टिंग एंड डिसेमिनेटिंग। अब आपके लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है कि जब आपने अपने प्लान को बना लिया था, उसको फॉलो कर लिया था, उसको कंप्लीट कर लिया, अब आपको चाहिए कि आप उसका एक रिटर्न रिकॉर्ड अपने पास रख लें ताकि आपका ये जो वर्क है, ये जो प्रोजेक्ट है, ये दूसरों के काम भी आ सके, ताकि फ्यूचर में अगर आप इस काम को दोबारा करना चाहें तो आपको पता चले कि आपके पास्ट में क्या जो है ना खामियां रही थी इस प्रोजेक्ट के अंदर, जिनको अब आप जो है ना कवर कर सकते हैं। This means telling people about the project. इसका मतलब है आपने लोगों को उस प्रोजेक्ट से अवेयर कराना है, उसके खूबियाँ और खामियाँ गिनवानी हैं ताकि वो लोग और अच्छे रिजल्ट ला सकें। Sharing the results and lesson learn, और अपनी जो रिजल्ट्स हैं उनको दूसरों के साथ शेयर करना है। वो लेसन्स जो आपने अपने प्रोजेक्ट के दौरान में हासिल किए थे वो लोगों को बताने हैं। And spreading knowledge so that others can benefit from it, और दूसरों के साथ अपना जो नॉलेज है वो शेयर करना है ताकि लोगों को भी आसानी रह सके जब वो इस तरीके का प्रोजेक्ट बनाना चाहें, उनके पास नॉलेज पहले से ही मौजूद हो। You discuss your test results with your classmate. अब आपने अपने टेस्ट के जो रिजल्ट हैं वो अपने क्लासमेट के साथ डिस्कस करने हैं। शेयर स्टडी टिप्स, आपने उसको स्टडी टिप्स देने हैं। एंड स्ट्रैटेजीज, और वो strategies that work for you जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हुए थे आपने उसको बता देने हैं। हालांकि औरतें बताती नहीं होती, लेकिन फिर भी आपने दूसरों की हेल्प करनी है क्योंकि इंसान वही अच्छा होता है जो दूसरों के काम आता है। And offer support to others who may be struggling with the material, और आप उनकी मदद कर सकते हैं जिनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात आ रही हैं, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं उस मटेरियल को ढूंढने में, क्योंकि कभी-कभी ऐसे होता है कि आपको कुछ जो मटेरियल हैं वो ना ही किसी बुक से मिल रहे होते हैं और ना ही किसी जो है ना यूट्यूब के कंटेंट से मिल रहे होते हैं। उनका जो मटेरियल है वो आपको गूगल स्कॉलर्स पे बहुत सारे आर्टिकल से मिलता है। तो ऐसे होता है कि आप उन आर्टिकल, एक आर्टिकल को आपने पढ़ा, दूसरे को पढ़ा, तीसरे को पढ़ा, फिर उन जो तीन आर्टिकल्स हैं उनसे थोड़े-थोड़े करके आपने अपने नोट्स बनाए। अब वो आपके पास तो नोट्स आ गए लेकिन दूसरों के पास नहीं है, तो जब उनको ज़रूरत होगी तो आप उनको भी जो है ना वो दे दें, अपना एक्सपीरियंस उनके साथ शेयर कर दें ताकि उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो कि इस तरीके से भी मटेरियल प्रिपेयर किया जा सकता है। उनके लिए आपका जो एक्सपीरियंस है वो एक गाइडलाइन के तौर पर काम करेगा। You cut slices of the cake and share it with your friends. अब आपका केक बन गया था तो आपने केक के स्लाइसेस को काटा और अपने फ्रेंड्स और अपने फैमिली के साथ शेयर किया, उन्होंने उसको खाया, उनको बहुत अच्छा लगा, उन्होंने आपसे रेसिपी मांगी। तो अब जो आपका केक है जो आपने बनाया था उसकी रेसिपी आपने उन लोगों के साथ शेयर कर देनी है कि मैंने इन स्टेप्स को फॉलो किया था, इसी वजह से जो मेरा केक है वो बहुत अच्छे से बना है। आप भी इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए अपना ये जो बेकिंग केक है इसके प्रोजेक्ट को सही से बना सकते हो। तो इसी तरीके से हमारे पास डिफरेंट प्रोजेक्ट्स आते हैं, फिर चाहे वो syllabusevlaution हो, टीचर Evaluation हो, मटेरियल Evaluation हो, ठीक है, वो मेथडोलॉजी Evaluation हो, कोई भी हो, उसको आप इस तरीके से इवेलुएट कर सकते हैं। जब आप अपने प्रोजेक्ट के स्टेप बाय स्टेप चलते हैं तो आपको पता चलता है आपके प्रोजेक्ट में कौन से वीकनेसेस हैं, कौन से जो है ना स्ट्रेंथ हैं।
और आपका जो एक्सपीरियंस है लास्ट में आकर आप उसकी रिपोर्टिंग बनाकर दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि दूसरे वो मिस्टेक ना करें जो आपने किए थे।